नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, आज हमारे अध्ययन अध्यापन का विषय रहेगा Kahani ke Tatav. कहानी को स्वरूप प्रदान करने वाले उपकरणों को Kahani ke Tatav कहा जाता है। कहानी में और उपन्यास में समान तत्व होते हैं और ये छह, इनके छह भेद होते हैं। पहला है कथावस्तु और कथानक, दूसरा है पात्र या चरित्र, तीसरा है संवाद या कथोपकथन, चौथा है देशकाल वातावरण, पांचवा है भाषा शैली और छठा है उद्देश्य। कहानी इन्हीं छह तत्वों पर आधारित होती है और इन छह तत्वों के समावेश से ही कहानी योजनाबद्ध तरीके से पाठकों के सामने आती है और लिखी भी जाती है। हम सभी जानते हैं कि कहानी का मूल प्राण तत्व उसका कथानक होता है। कथानक किसी भी तरह का हो सकता है और कथानक में क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए, किस चीज़ का समावेश होना चाहिए, ये हम आ, देखते हैं कि इसमें विशेष बिंदु कौन-कौन से होंगे। कथानक हमारा इतिहास से संबंधित भी हो सकता है, पौराणिक कथा को भी आधुनिक कथा के साथ जोड़कर हम आ, लिख सकते हैं। लोक जीवन की किसी महत्वपूर्ण घटना का आधार बिंदु हो सकता है, सामयिक घटना हो सकती है, राजनीति से संबंधित चरित्र चित्रण हो सकता है उसमें, मनोविज्ञान को आधार बनाकर कहानी लिखी जाती है। कई बार किसी विशेष अंचल को आधार मानते हुए हम अपनी कहानी को लिखते हैं। कहानियों में सामाजिक घटना भी प्रधान हो सकती है, व्यंग प्रधान भी हो सकती है। उसमें सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक जीवन का यथार्थवादी चित्रण होता है। कहानी में कल्पना का समावेश होता है, लेकिन कल्पना का समावेश होने के साथ ही उसमें यथार्थवादी चित्रण भी होना चाहिए। विचार प्रधान। कहानी का दूसरा तत्व है पात्र और चरित्र। घटना और प्रसंग के अनुसार प्रत्येक कहानी में कुछ पात्र होते हैं। कहानी में पात्र कम होते हैं, पात्रों की संख्या कम होती है, लेकिन पात्र को हम दो भागों में विभक्त करते हैं, वर्गगत पात्र और व्यक्तिगत पात्र। वर्गगत पात्र जो होते हैं वो किसी विशेष वर्ग का प्रतिनिधित्व करते हैं और व्यक्तिगत पात्र वो होते हैं जो अपनी निजी विशेषताओं को रखते हुए समाज में अपना विशिष्ट स्थान रखते हैं। उनकी कुछ मौलिक विशेषताएं होती हैं जो उन्हें समाज से बिल्कुल अलग रखती हैं।
कहानी को आगे बढ़ाने के लिए संवादों की आवश्यकता होती है और संवादों में किस तरह के संवाद हो जिससे कहानी में रुचि बनी रहे और कौतूहल उत्पन्न होता रहे और अंतिम चरम सीमा तक पहुँचने के लिए कहानी को सुनने वाले उत्सुकता बनाए रखें। इसके लिए कथानक में संवादों की जो विशेष भूमिका होती है वो कथानक को गति प्रदान करने वाले होने चाहिए, पात्रों की चरित्रगत विशेषताओं का उद्घाटन करने वाले होने चाहिए, संवादों से नाटकीयता उत्पन्न होनी चाहिए जिससे कि पढ़ने वाले में एक कौतूहल रहे, मन में उत्सुकता रहे। संवाद संक्षिप्त, सारगर्भित और रोचक होने चाहिए तथा साथ ही वह अंतर्द्वंद्वों को व्यंजित करने की शक्ति भी रखने वाले होने चाहिए। संवाद के बाद हम जिस कहानी का की रचना करते हैं उस कहानी का वातावरण कैसा है, वो किस देश काल के लिए लिखी गई है, इसका भी संवादों पर असर होता है। संवादों के माध्यम से उसका वातावरण और देश काल भी प्रकट होता है। कहानी की घटना स्थान और समय के अनुसार उसके देश काल का या वातावरण का निर्माण किया जाता है। जिस घटना का हम वर्णन कर रहे हैं उस घटना से संबंधित ही उस समय की स्थितियाँ, उस समय की वेशभूषा, साज सज्जा, रीति रिवाज, रहन सहन, आचार विचार, प्रकृति, ऋतु चित्रण आदि का चित्रण हमें करना चाहिए। इसके बाद आती है भाषा शैली। कहानी को बढ़ावा देने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए उसमें भाषा का महत्वपूर्ण स्थान होता है। कहानी की विशेषताओं को जाहिर करने के लिए उसमें मुहावरे और कहावतों का प्रयोग होना चाहिए। भाषा सरल, सहज और रुचिपूर्ण होनी चाहिए। सरस संवादात्मकता होनी चाहिए। छोटे छोटे वाक्यांश होने चाहिए। कल्पना चित्रों का निर्माण होना चाहिए। भाषा के माध्यम से बिंबों और प्रतीकों का प्रयोग होना चाहिए। अधिकांशतः हमें तद्भव शैली का ही प्रयोग करना चाहिए जिससे सरलता से कहानी को समझा जा सके। कहानी में रुचिता पैदा करने के लिए, रुचि पैदा करने के लिए व्यंजनापूर्ण और हास्य से भरपूर छोटे छोटे वाक्यांशों का प्रयोग हमें करना चाहिए। भाषा शैली के बाद हमारा मूल उद्देश्य होता है कहानी का उद्देश्य क्या है।
मुख्यतः कहानी का सामान्य उद्देश्य मनोरंजन या उपदेशात्मक होता है। ये प्राचीन काल से यही चला आ रहा है कि हम कहानी के माध्यम से किसी न किसी उपदेश की व्याख्या करते हैं और मनोरंजन पैदा करते हैं। लेकिन वर्तमान में कहानी के माध्यम से हम जीवन सत्य की व्याख्या करते हैं। कहानी के माध्यम से हम मानवीय आदर्शों की प्रतिष्ठा करते हैं। साथ ही मानवीय संवेदनाओं को अभिव्यक्त करने के लिए हमने कहानी को एक उपकरण के रूप में प्रयोग किया है। आधुनिक युग में कहानी के माध्यम से हम किसी मनोवैज्ञानिक, सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक, आर्थिक समस्या का उद्घाटन करते हैं और उसके माध्यम से उसका समाधान भी खोजते हैं। इसी के साथ ही जीवन मूल्यों का उद्घाटन करते हैं और एक आदर्श की स्थापना करने की कोशिश करते हैं। बहुत सारी कहानियाँ हमारी कालजयी इसीलिए हैं कि वह आदर्श की स्थापना के साथ यथार्थ में जाकर अपने आप को ख़त्म करती हैं और उसके साथ ही वह एक संदेश भी देती हैं। इस तरह से हमारी कहानी के पाँच छः तत्वों के आधार पर हम कहानी के निर्माण को करते हैं और कहानी के उद्देश्य को प्राप्त करते हैं। आज हम लोग इतना ही पढ़ेंगे, इसके लिए धन्यवाद।